तो दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक रहने वाला है कि हम किसी कंपनी का अगर मैनुअल बुक्स ऑफ अकाउंट से किसी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में मेंटेन करते हैं तो उस कंप्यूटर पे उस कंपनी का डाटा लाइफ टाइम तक हम कैसे सिक्योर यानी कि सेफ रख सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जो अकाउंटिंग का जो रिकॉर्ड है वो सबसे ज़्यादा सेफ है जो मैनुअल अकाउंट्स को ही माना जाता है। लेकिन अगर हम कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स अगर हम यूज़ करें, कुछ ऐसे हम नियम अगर हम बना लें तो हम कंप्यूटर पर भी उसके डाटा को लाइफ टाइम तक सेफ रख सकते हैं। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है स्पेशल उन नए अकाउंटेंट के लिए है जो पहली बार इस नए सेशन से यानी कि 1 अप्रैल 2021 से किसी कंपनी की जो अकाउंटिंग है वो किसी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में मेंटेन करना शुरू करेंगे। तो दोस्तों अगर आप नए अकाउंटेंट हो, आप पहली बार किसी कंपनी की अकाउंटिंग है जो कंप्यूटर पे करने जा रहे हो, तो आपको इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको मैं कुछ ऐसी 5 टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताऊंगा जो आपको लाइफ टाइम तक फॉलो करनी पड़ेगी अगर आप अपनी कंपनी के डाटा को सेफ रखना चाहते हो तो। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के बाद वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, नॉलेजेबल लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की प्रैक्टिकल और नॉलेजेबल वीडियो लगातार अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR की यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है वो कोई अकाउंटिंग वाउचर की एंट्री को लेके नहीं है। आज की जो वीडियो है वो केवल अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जो बातें हमें ध्यान में रखनी है अकाउंटिंग को मेंटेन करने के साथ साथ। तो दोस्तों शुरुआत हम करेंगे कि सबसे पहले हमें इस बात का ध्यान में रखना चाहिए भी जो आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो वो एक ओरिजिनल अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर हो। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो किसी पायरेटेड या किसी कॉपीराइट अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग मेंटेन करना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों ज़्यादातर ऐसे जो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं वो आपको साल के बीच में जाके या 5 महीने के बाद में या 8 महीने के बाद में जाके आपको धोखा दे सकते हैं। तो तब तक आप काफ़ी सारी अकाउंटिंग मेंटेन कर चुके होते हो। तो आप अगर बाद में ओरिजिनल अकाउंटिंग के साथ अगर आप मेंटेन करना दोबारा शुरू करोगे तो उतनी मेहनत आपको दोबारा करनी पड़ेगी। तो दोस्तों सबसे पहला जो टॉपिक आपको है, जो रूटीन का जो वर्क है, वह जिस भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में आप अकाउंटिंग मेंटेन कर रहे हो, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपके पास कोई भी हो सकता है, उसका कोई मैटर नहीं है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यही है भी जिस भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में आप अकाउंटिंग मेंटेन करोगे तो रोजाना आपको उस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में बैकअप जरूर लेना है। तो दोस्तों हम जैसे कि टैली सॉफ्टवेयर अगर आप यूज़ करते हो तो आपको पता होना चाहिए भी हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में बैकअप किस तरीके से लेते हैं। हालांकि मैंने टैली सॉफ्टवेयर में बैकअप किस लिए, किस तरीके से लेते हैं इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी इस चैनल पर अपलोड किया हुआ है, तो उसका वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप वहां से भी देख सकते हो भी हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में डाटा का बैकअप प्रैक्टिकल तरीके से किस तरीके से लेते हैं।
तो दोस्तों हमें यानी कि एक बात का ये हो गया कि हमें जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं उसमें बैकअप जरूर लेना है। सेकंड बात, जो भी आप उस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में वाउचर आप यूज कर रहे हो, यानी कि आप अपने कस्टमर के लिए सेल इनवॉइस आपने इशू किया, तो आपको ओरिजिनल इनवॉइस के साथ साथ डुप्लीकेट इनवॉइस जो कि आपके बिजनेस के लिए सेल्फ कॉपी रहेगी उसका प्रिंट भी आपको साथ में लेना कंपलसरी है। तो दोस्तों चाहे आप सेल वाउचर यूज़ कर रहे हो, चाहे आप रिसिप्ट वाउचर यूज़ कर रहे हो, या फिर क्रेडिट नोट या डेबिट नोट, अपने अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर से जो भी आपने वाउचर यूज़ किए है उसका आपको डुप्लीकेट प्रिंट जरूर लेना ही लेना है। आप इस बात की लापरवाही तो बिल्कुल भी मत करना कि हमारे पास अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में हमारा रिकॉर्ड तो सॉफ्टवेयर में मेंटेन हो रहा है, हमें डुप्लीकेट वाउचर की प्रिंट निकालने की जरूरत नहीं है। तो ऐसी लापरवाही आपको बिल्कुल भी नहीं बरतनी है दोस्तों। आपको प्रिंट हमेशा ओरिजिनल के साथ साथ उसका डुप्लीकेट प्रिंट है जो अपने फाइल के अंदर लगा के जरूर रखना है। आप ये मत सोचना भी जब इसकी जरूरत पड़ेगी हम तब इसका प्रिंट निकालेंगे, ऐसी बातें नहीं आपको करनी है। आपको प्रिंट है जो डुप्लीकेट साथ में जरूर लेना है ओरिजिनल के साथ साथ। तीन नंबर पॉइंट आपको दोस्तों, जो भी आपने डे टू डे अगर आप रिकॉर्ड जो मेंटेन कर रहे हो तो अपने डे बुक का प्रिंट आप रोजाना शाम को उसका प्रिंट आउट लोगे, या फिर नेक्स्ट वर्किंग डे का जो भी आप वर्किंग स्टार्ट करोगे उससे पहले आपने जो लास्ट जो भी वर्किंग करी है उसका बैक यानी कि प्रिंट आउट आप डे बुक का जरूर लोगे। दोस्तों हर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में डे बुक होती है तो उसका प्रिंट आपको अपने सेफ्टी के लिए अपने फाइल में जरूर लगा के रखना है, ये भी आपको एक रूल बना के रखना है। दोस्तों पॉइंट नंबर चार, अब आपको जो आप बैकअप ले रहे हो तो अगर आप बैकअप ले रहे हो तो दोस्तों इसके साथ साथ आपका जो डेटा का जो फोल्डर क्रिएट होता है आप उस डेटा के फोल्डर को भी कॉपी करोगे और इसके लिए आप अपने बिजनेस के लिए एक अलग से हार्ड डिस्क या फिर पेन ड्राइव आप यूज करोगे। उसके अंदर आपके कंप्यूटर के जो मेन आप कंप्यूटर यूज कर रहे हो उसमें तो आपका रिकॉर्ड रहेगा ही रहेगा, उसके अलावा आपके उस पेन ड्राइव में उसके बैकअप और जो आपका डेटा का जो फोल्डर क्रिएट हो रहा है उसका भी आप कॉपी करके पेन ड्राइव में सेफ रखोगे। तो दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कई बार आपका मान लीजिए भी सॉफ्टवेयर है या आपका जो सिस्टम है वो ख़राब हो गया, लेकिन अगर आपके पास डेटा है तो आप किसी दूसरे भी सॉफ्टवेयर सिस्टम में आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके वहाँ से भी डाटा आप रन कर सकते हो। तो इसलिए आपको पेन ड्राइव में भी जो भी आप डेली वर्क कर रहे हो उसका रिकॉर्ड है जो यानी कि उसका बैकअप है अपने पेन ड्राइव के अंदर जरूर सेव करना है। दोस्तों पॉइंट नंबर पाँच बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, इसको आपको ध्यान से देखना है। दोस्तों जिस सिस्टम में आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो तो पहली बात आपको इस पे ध्यान रखना है भी उस सिस्टम के अंदर आपको कोई भी ऐसी अननेसेसरी ईमेल या वेबसाइट आपको ओपन नहीं करनी है जिसके अंदर कोई भी वायरस हो।
आपको कोई अननेसेसरी एप्लीकेशन डाउन आप डाउनलोड आपको नहीं करनी है जिस सिस्टम के अंदर आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो। तो दोस्तों ये सारी बातें आपको मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये सब बातें मेरे साथ ऑलरेडी हो चुकी है। भी जो तकलीफ मैंने देखी है, जो कष्ट मैंने देखे हैं, वो आपको ना हो, इसलिए सारी टिप्स और ट्रिक्स आपको मैं इस वीडियो में बता रहा हूं फाइनल सेशन स्टार्ट होने से पहले ही। तो दोस्तों आपको कोई भी अननेसेसरी ईमेल या कोई एप्लीकेशन आपको डाउनलोड नहीं करनी है और उसके बाद में आपको उस सिस्टम में किसी भी टाइप का कोई गेम वगैरह भी इंस्टॉल तो बिल्कुल भी नहीं करना है। ये भी आपको इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है भी बहुत सारे सिस्टम होते हैं भी हम पार्ट टाइम के लिए, हम अपने मनोरंजन के लिए गेम हम खेल के टाइम पास कर सकते हैं। तो उस सिस्टम के अंदर आप कोशिश यही करो भी अकाउंटिंग के रिकॉर्ड के अलावा उसके अलावा कोई भी अननेसेसरी रिकॉर्ड उसके अंदर मेंटेन न हो। और उसके साथ साथ दोस्तों अपने सिस्टम में आप एंटीवायरस भी जरूर यूज करिए। ये लापरवाही है बहुत ज़्यादा भारी होती है। कई बार ऐसी होती है भी डाटा आपका बिल्कुल सेफ है, कई बार ऐसी ईमेल या ऐसी एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाती है किसी लिंक पे जाके जिसके सिस्टम में वायरस आ सकता है और वायरस की वजह से अपना सारा डाटा है जो करप्ट हो सकता है। तो इसलिए अननेसेसरी हमें ईमेल वगैरह या कोई भी वेबसाइट, किसी टाइप का कोई गेम हमें डाउनलोड नहीं करना है और ओरिजिनल एंटीवायरस उस सिस्टम के अंदर आपको जरूर इंस्टॉल करके रखना होगा। तो दोस्तों ये पांच बातें आपको हमेशा ही फॉलो करनी है। दोस्तों आपको फिर बता देता हूँ, सबसे पहला काम रोजाना आपको डेटा का बैकअप लेना है। दूसरा, आपने जो भी वाउचर आप कस्टमर को दे रहे हो उसका डुप्लीकेट प्रिंट आप अपनी फाइल में उसके साथ साथ ही प्रिंट आउट उसका जरूर लोगे, यह लापरवाही तो बिल्कुल भी नहीं करनी है। तीसरा, उसका जो रूटीन है, आपको जो डे बुक मेंटेन होती है, जो भी आपने वर्किंग किया है उस डे बुक का भी प्रिंट आप जरूर लोगे रोजाना। दूसरा, आप जो बैकअप आपने लिया है उसका बैकअप और डेटा का फोल्डर आपको अपने पेन ड्राइव के अंदर जरूर सेव करनी है। तो दोस्तों ये भी ध्यान रखना है, जो जिस पेन ड्राइव ने आप यूज कर रहे हो अपने अकाउंटिंग के डाटा कॉपी के लिए, तो उस पेन ड्राइव को आप किसी बार बार किसी दूसरे सिस्टम के अंदर भी यूज ना करें। हो सकता है कई बार दूसरे सिस्टम में वायरस हो सकता है तो उसकी वजह से पेन ड्राइव में वायरस हो सकता है, तो पेन ड्राइव में वायरस की वजह से आपके मेन सिस्टम में वायरस आ सकता है। तो ये लापरवाही भी आपको बिल्कुल नहीं करनी है। ओरिजिनल सॉफ्टवेयर के साथ आपको वर्क करना है। एंटीवायरस आपका अपने सिस्टम में होना चाहिए। अननेसेसरी कोई भी वीडियो, कोई भी ऐसा लिंक आपको ओपन अपने सिस्टम में यूज नहीं करना है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।